नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपके AIIMS Bsc Nursing में जीके का पोर्शन पूछा जाएगा, जो आपके टेन मार्क्स का रहेगा, टेन क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसमें आपके इंडियन हिस्ट्री, आपके कल्चर से रिलेटेड, ज्योग्राफी, पॉलिटिक्स और साथ ही करंट अफेयर से रिलेटेड भी आपके क्वेश्चन आएंगे। तो उसमें आपके जो स्पोर्ट्स का पोर्शन है उससे रिलेटेड जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए कि आपके इन क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन है वो आपके करेक्ट हुए हैं। और दोस्तों लास्ट टाइम ड्यूरेशन में आपको प्रिपरेशन आपकी किस तरीके से करनी है, तो आपको MOCK TEST PAPER और OBJECTIVE जो क्वेश्चंस है उनको ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करना है। आप इस बेसिस पे लास्ट टाइम में भी अपना सिलेक्शन वो सुनिश्चित कर सकते हैं। थ्योरी पे ना जाके आप जो OBJECTIVE E-BOOK है उसके जो डिटेल आंसर सॉल्यूशन है उनके माध्यम से आप अपना सिलेबस कवर करने की कोशिश करें, चाहे Physics, Chemistry या Biology, तीनों सब्जेक्ट के इलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेस्ड जो आपके कंप्लीट सिलेबस दिया गया है उसको कवर करने की कोशिश करें। और साथ ही साथ आपके पास में जो पाँच से छः दिन का समय बचा है उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में MOCK TEST PAPER दें, तो जिससे कि लास्ट डे आपका जो एग्ज़ाम रहेगा उस टाइम पे आपको वो प्रेशर फील ना हो। आप रोज़ के दो मॉक टेस्ट देंगे तो आपको वही फील होगा कि आपने यही एक्सपीरियंस पहले ही ले रखा है, तो आपको जो प्रेशर है वो आपको एग्ज़ाम टाइम में फील नहीं होगा और आपके उसी प्रेशर की वजह से आपकी जो क्वेश्चन आने वाले होते हैं वो भी आपके गलत हो जाते हैं, तो वो आपके करेक्ट होंगे। तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल है। और दोस्तों इस पर आपको 40% off दिया जा रहा है आपके OBJECTIVE E-BOOK और आपके जो MOCK TEST PAPER है उस पर। और ये ऑफर है वो आपका आज के लिए ही है, तो इसे ज़रूर अवेल करें। काफ़ी सारे स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि सर आपने पहले ऑफर जो लॉन्च किया था तो उस टाइम पे हमने वीडियो नहीं देखा या हमने ऑफर अवेल नहीं कर पाए, तो आप फिर से एक बार लॉन्च कर दीजिए, तो उनके लिए तो काफ़ी यूजफुल है। और जिन्होंने अभी तक अपना सिलेबस भी कवर नहीं किया AIIMS Bsc Nursing या पैरामेडिकल का, तो उनके लिए भी लास्ट टाइम में ये रामबाण साबित होगा। तो ये ज़रूर अवेल करें। अवेल करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, इस पर बाय now के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही बाय now के बटन पे आप क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें अपना नाम फिल करना, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी आपकी एक्टिव होनी चाहिए जिसके आपके पास में पासवर्ड हो, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking, जो भी मोड हो उससे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में ही आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से फाइल डाउनलोड नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे फिल की है, पेमेंट कंफर्मेशन के तुरंत बाद आपको ईमेल पे भी एक फाइल डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ से फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। उस फाइल में आपके फर्स्ट पेज पे जो टेन MOCK TEST PAPER हैं उनके लिंक अवेलेबल है। उन लिंक्स में से जिस भी मॉक टेस्ट को आपको देना, कॉपी करके आपके अपने ब्राउजर में पेस्ट कर देना है। आपका मॉक टेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा और आपके सेकंड पेज से जो OBJECTIVE E-BOOK है वो आपकी स्टार्ट हो जाएगी। और दोस्तों कोई भी डाउट हो, कोई भी विषय मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। ये OBJECTIVE E-BOOK और वो मॉक टेस्ट है वो English लैंग्वेज में है। तो लास्ट टाइम में अगर आप अपनी सिलेक्शन सुनिश्चित करना चाहते हैं तो सही स्ट्रेटजी के साथ में स्मार्टनेस से स्टडी कीजिए। लाखों की संख्या में एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए गए हैं।
उनमें से अगर आप अपना नाम मेरिट लिस्ट में बनाना चाहते हैं तो स्मार्टनेस के साथ में ही कम टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कवर करना रहेगा, तभी ही आप अपना सिलेक्शन है वो निश्चित कर पाएंगे। अदरवाइज़ आप सोच विचार करने में ऐसे टाइम वेस्ट करते रहेंगे तो आपकी जो सीट है वो कोई और ले जाएगा, फिर आपको लाइफ टाइम के लिए रिग्रेट फील होता रहेगा। तो दोस्तों आपका जो जीके का पोर्शन का फर्स्ट क्वेश्चन है ये आपकी स्पोर्ट्स से रिलेटेड ही है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तान अजना अजलान शाह कप किस खेल से संबंधित है? तो दिए गए ऑप्शन में से आप आंसर देने की कोशिश करें। बैडमिंटन, ऑप्शन बी है हॉकी, ऑप्शन सी है टेबल टेनिस और ऑप्शन डी है आपका गोल्फ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका हॉकी। हॉकी दोस्तों ये अजलान शाह जो ट्रॉफी है ये मलेशिया के नौवें राजा थे जो 1983 से इसे स्टार्ट किया गया था, तो उनके नाम पे ये अजलान शाह कप है, इसका नाम रखा गया है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रीय स्तर का ये ट्रॉफी है या अंतर्राष्ट्रीय स्तर का? तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर का है और मलेशिया में स्टार्ट किया गया था 1983 में वहाँ के नौवें राजा के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सचिन तेंदुलकर ने अपना हंड्रेडवा जो सौवा शतक है किसके खिलाफ लगाया था? Option A Bangladesh, Sri Lanka, Australia, Pakistan. तो दिए गए ऑप्शन में से आपको आंसर देना है।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका Bangladesh, option number A correct हो जाएगा। 2012 में सचिन तेंदुलकर ने हंड्रेडवा जो शतक था वो बांग्लादेश के खिलाफ लगाया था, लेकिन इस मैच में इंडिया है वो पाँच विकेट से हार गई थी, तो ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित है? एग्रीकल्चर शॉट किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है क्रिकेट, बी है हॉकी, सी है गोल्फ और डी है पोलो। तो आपको दिए गए ऑप्शन में से आंसर देना है, करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रिकेट। तो एग्रीकल्चर शॉट है वो क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the world beneath his feet किसकी जीवनी है? तो इसका आपको दिए गए आंसर में से आंसर देना है। तो इसका जो फर्स्ट ऑप्शन है पुलेला गोपीचंद, ऑप्शन बी है नवाब पटौदी, ऑप्शन सी है राहुल द्रविड़ और ऑप्शन डी है सचिन तेंदुलकर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों पुलेला गोपीचंद, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The world beneath his feet किसकी जीवनी है? तो पुलेला गोपीचंद की है, जो एक बैडमिंटन खिलाड़ी थे और इनके नाम से ही गोपीचंद अकेडमी भी संचालित की जाती है, बैडमिंटन अकेडमी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका पुलेला गोपीचंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के लिए व्यक्तिगत रूप से पहला ओलंपिक पदक किसने जीता? तो 1947 के बाद में जो पहला ओलंपिक पदक है वो किसने जीता है? ऑप्शन ए है आपका ध्यानचंद, ऑप्शन बी है के डी जाधव, मिल्खा सिंह, हरीश चंद्र ब्रिजदार। तो दिए गए ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर देना है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1952 में समर ओलंपिक कंडक्ट करवाए गए थे। तो समर ओलंपिक में के डी जाधव ने रेसलिंग में जो अपना पहला व्यक्तिगत ओलंपिक है, समर ओलंपिक में रेसलिंग में पहला 1952 में जो ओलंपिक पदक है वो जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओलंपिक चिन्ह का क्या अर्थ है? तो ओलंपिक चिन्ह का अर्थ क्या है? ऑप्शन ए है खेलने की ललक, चैलेंज, निरंतरता या अखंडता। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका निरंतरता, कंटिन्यूटी, इसका जो ओलंपिक चिन्ह का अर्थ होता है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित पर ध्यान दीजिए, जैसे बैडमिंटन है, बॉलिंग, गोल्फ, टेबल टेनिस, तो इनमें से कौन से खेल सिंगापुर ओपन में होते हैं? दिए गए ऑप्शन में से तो ये दिए गए कि ये सिंगापुर ओपन में कौन से खेल कंडक्ट करवाए जाते हैं। ऑप्शन ए है केवल वन, केवल वन और two, one two three, one two four. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा वन टू फोर। तो चारों चारों हैं वो सिंगापुर ओपन में ये खेल है वो कंडक्ट खिलाई जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेविस कप की तरह महिलाओं का टूर्नामेंट कौन सा है? तो दिए गए ऑप्शन में से आप देना है आपको Hopman cup, Fed cup, BMW tournament या मिलरोज ओपन। तो जैसे डेविस कप होता है ये टेनिस का है जो पुरुषों के लिए होता है, तो उसी तरीके से आपके जो महिलाओं के लिए वो कौन सा टूर्नामेंट होता है टेनिस में, तो उसका सही करेक्ट आंसर हो जाएगा फेड कप। तो डेविस कप पुरुषों के लिए होता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का टेनिस टूर्नामेंट है, और फेड कप है वो ओनली महिलाओं के लिए होता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ये टेनिस टूर्नामेंट होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, वॉली स्मैश सर्विस शब्द किस खेल से संबंधित है? टेबल टेनिस है, लॉन टेनिस, वॉलीबॉल या हैंडबॉल। करेक्ट आंसर हो जाएगा लॉन टेनिस से। तो लॉन टेनिस में ये शब्द ये प्रयुक्त किए जाते हैं, वॉली स्मैश सर्विस शब्द, ये सारे के सारे लॉन टेनिस में प्रयुक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंडी स्टॉर्म किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो किस क्रिकेटर की ये आत्मकथा बायोग्राफी है? तो दिलीप वेंगसरकर, मोहिंदर अमरनाथ, संदीप पाटिल या रोजर बिन्नी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका संदीप पाटिल। सैंडी स्टॉर्म संदीप पाटिल की आत्मकथा है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि संदीप पाटिल की आत्मकथा का क्या नाम है, तो सैंडी स्टॉर्म आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एस विजय लक्ष्मी किस खेल से संबंधित हैं? तो आपका फर्स्ट ऑप्शन है बैडमिंटन, टेबल टेनिस, चेस या हॉकी से। करेक्ट आंसर हो जाएगा चेस से। तो एस विजय लक्ष्मी फर्स्ट महिला ग्रैंड मास्टर हैं, महिला ग्रैंड मास्टर फर्स्ट है एस विजय लक्ष्मी, और ये शतरंज की खिलाड़ी है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उत्तर प्रदेश के किस खिलाड़ी का संबंध निशानेबाजी से है? ऑप्शन ए है एस एन यादव, मसूद वलीम, अशोक कुमार या सुरेश गोयल। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मसूद वलीम। तो इनका संबंध है वो निशानेबाजी से है। तो आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि आपके स्पोर्ट्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो आप अगर डेली न्यूज़पेपर रीड करते हैं दोस्तों, तो आप जो स्पोर्ट्स के बिल्कुल बेसिक टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो आप इजीली अगर एक या दो क्वेश्चन भी आएंगे तो दोस्तों वो भी आपकी मेरिट निर्धारित करने में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो जो टेन मार्क्स का आपका जीके का पोर्शन है उसको लाइटली बिल्कुल भी ना लें।
आप जीके का पोर्शन है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई बुक्स भी प्रोवाइड करवा रखी है जनरल नॉलेज के लिए, AIIMS Bsc Nursing के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए। हिंदी के लिए सेपरेट लिंक है, English वाले कैंडिडेट के लिए सेपरेट लिंक है। तो उसमें आपके 2021 के लिए करंट अफेयर भी और साथ ही स्टैटिक जीके है वो भी इसमें कंपाइल किया गया है। वो आपको थ्योरी बेस्ड आपकी E-BOOK है वो अवेलेबल रहेगी, OBJECTIVE E-BOOK नहीं है, तो उससे भी अगर आप अवेल करना चाहते हैं तो वो भी आप अवेल कर सकते हैं। कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट न्यू वीडियो में नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।